अथ श्रीदुर्गासप्तशती नवमोऽध्यायः। निशुम्भ वध ध्यानम। ओम बंधुकांचन निभन रुचिराक्षमाला पाशांगुकुशों च वरदा निजबाहुदण्डयः बिभरान्मिदुष्कलाभरण त्रिनेत्रमर्धाम्बिकेशमनिश वपुराश्रयामि। मैं अर्धनारीश्वर के श्री विग्रह की निरंतर शरण लेता हूँ। उसका वर्ण बंधूक पुष्प और सुवर्ण के समान रक्त पीतमिश्रित है। वह अपनी भुजाओं में सुंदर अक्षमाला, पाश, अंकुश और वरद मुद्रा धारण करता है। अर्धचंद्र उसका आभूषण है तथा वह तीन नेत्रों से सुशोभित है। ओम राजोवाच एक विचित्रमिदमाख्यात भगवन भवतामम देव्याश्चदरित माहात्म्यम रक्तबीजवधाश्रितम। दो राजा ने कहा, एक भगवन, आपने रक्तबीज के वध से संबंध रखने वाला देवी चरित्र का यह अद्भुत महात्म्य मुझे बतलाया। दो भूयश्चेच्छाम्यः श्रोतुं रक्तबीजे निपातिते चकार शुभो यत्कर्म निशुंभश्चातिकोपनः। तीन अब रक्तबीज के मारे जाने पर अत्यंत क्रोध में भरे हुए शुंभ और निशुंभ ने जो कर्म किया उसे मैं सुनना चाहता हूँ। तीन ऋषिरुवाच चार चकार कोपम तु रक्तबीजे निपातिते शुंभासुरो निशुंभश्चे हतेष्वेषु चाहवे। पांच ऋषि कहते हैं, चार राजन, युद्ध में रक्तबीज तथा अन्य दैत्यों के मारे जाने पर शुंभ और निशुंभ के क्रोध की सीमा न रही। पांच हनुमान महासैन्यम विलोकयामर्षमुद्वहन अभ्यधावन निशुंभोत मुख्यया सुरसैन्या। छह अपनी विशाल सेना इस प्रकार मारी जाती देख निशुंभ अमर्ष में भरकर देवी की ओर दौड़ा। उसके साथ असुरों की प्रधान सेना थी। छह तस्याग्रस्था पृष्ठे पार्श्वर्योश्च महासुराः संदिष्टोष्ठपुटाः क्रुधा हन्तु देवी मुपायुः। सात उसके आगे पीछे तथा पार्श्वभाग में बड़े बड़े असुर थे जो क्रोध से ओठ चबाते हुए देवी को मार डालने आए। सात आजगाम महावीर यह शुभोपि स्वबलैर्वृतः निहन्तु चंडका कोपात् कृत्वा युद्धम तु मातृभे। आठ महापराक्रमी शुंभ भी अपनी सेना के साथ मातृगणों से युद्ध करके क्रोधवश चंडिका को मारने के लिए आ पहुंचा। आठ ततो युद्धम तीवासी देव्या शुभ निशुंभयोः शर्वर्षम तीवोग्र मेघयोरिव वर्षतो। नौ तब देवी के साथ शुंभ और निशुंभ का घोर संग्राम छिड़ गया। वे दोनों दैत्य मेघों की भांति बाणों की भयंकर वृष्टि कर रहे थे। नौ चिच्छेदास्तांछरास्ताभ्यां चंडिका स्वश्रोत करय ताद्यामाश्चांगेषु शस्त्रोग्रसुरेश्वरो। दस उन दोनों के चलाए हुए बाणों को चंडिका ने अपने बाणों के समूह से तुरंत काट डाला और शस्त्र समूहों की वर्षा करके उन दोनों दैत्यपतियों के अंगों में भी चोट पहुंचाई। दस उन दोनों के चलाए हुए बाणों को चंडिका ने अपने बाणों के समूह से तुरंत काट डाला और शस्त्र समूहों की वर्षा करके उन दोनों दैत्यपतियों के अंगों में भी चोट पहुंचाई। दस निशुंभो निशितम गम चर्म चादाए सुप्रभम अताडनमूर्धनि सिंह देव्या वाहनमुत्तमम। ग्यारह निशुंभ ने तीखी तलवार और चमकती हुई ढाल लेकर देवी के श्रेष्ठ वाहन सिंह के मस्तक पर प्रहार किया। ग्यारह ताड़ते वाहने देवी क्षुरप्रेणासिमुत्तमम निशुंभ स्याशु चिच्छेद चर्म चाप्यश्चंद्रकम। बारह अपने वाहन को चोट पहुंचने पर देवी ने क्षुरप्र नामक बाण से निशुंभ की श्रेष्ठ तलवार तुरंत ही काट डाली और उसकी ढाल को भी, जिसमें आठ चांद जड़े थे, खंड खंड कर दिया। बारह छिन्ने चर्मणि खड्गे च शक्तिन चिक्षेप सोसुर ताम्प्यस्य द्विधा चक्रे चक्रेणाभिमुखागताम। तेरह ढाल और तलवार के कट जाने पर उस असुर ने शक्ति चलाई, किंतु सामने आने पर देवी ने चक्र से उसके भी दो टुकड़े कर दिए। तेरह कोपाधमातो निशुंभोत शूल जग्राह दानवः आयातम मुष्टिपातेन देवी तच्चापे चूर्ण्यत। चौदह अब तो निशुंभ क्रोध से जल उठा और उस दानव ने देवी को मारने के लिए शूल उठाया, किंतु देवी ने समीप आने पर उसे भी मुक्के से मारकर चूर्ण कर दिया। चौदह आविद्याथ गदा सोपी चिक्षेप चंडका प्रति सापी देव्या त्रिशूलेन भिन्ना भस्मतवमागता। पंद्रह तब उसने गदा घुमाकर चंडी के ऊपर चलाई, परंतु वह भी देवी के त्रिशूल से कटकर भस्म हो गई। पंद्रह ततः परशुहस्तम तमायात दैत्यपुंगवम आहत्य देवी बाणौघ्रपातत भूतले। सोलह तदनंतर दैत्यराज निशुंभ को फरसा हाथ में लेकर आते देख देवी ने बाणसमूहों से घायल कर सुला दिया। सोलह तस्मिन् पतिते भूमौ निशुंभे भीमविक्रमे भ्रातृअतीव संक्रुद्धः प्रययो हन्तुमम्बिकां। सत्रह उस भयंकर पराक्रमी भाई निशुंभ के धराशायी हो जाने पर शुंभ को बड़ा क्रोध हुआ और अंबिका का वध करने के लिए वह आगे बढ़ा। सत्रह स रथस्थस्थायुचर्गृहीत परमायुधा भुजैरष्टाभिरतुलैर्व्याप्याशेष बभौ नभः। अठारह रथ पर बैठे बैठे ही उत्तम आयुधों से सुशोभित अपनी बड़ी बड़ी आठ अनुपम भुजाओं से समूचे आकाश को रखकर वो अद्भुत शोभा पाने लगा। अठारह तमायात समालोक्य देवी शंखम वादयत ज्याशब्दम चापी धनुषश्चबकारातीव दुस्सहम। उन्नीस उसे आते देख देवी ने शंख बजाया और धनुष की प्रत्यंचा का भी अत्यंत दुस्सह शब्द किया। उन्नीस पूर्यामास ककुभो निजघंटास्वनंच समस्त दैत्य सैन्याना तेजोवद विधायना। बीस साथ ही अपने घंटे के शब्द से, जो समस्त दैत्य सैनिकों का तेज नष्ट करने वाला था, संपूर्ण दिशाओं को व्याप्त कर दिया। बीस ततः सिंहो महानादस्त्याजिते भमहामदया पूर्यामास गगन गा तथैव दिशो दश इक्कीस। तदनंतर सिंह ने भी अपनी दहाड़ से, जिसे सुनकर बड़े बड़े गजराजों का महान मद दूर हो जाता था, आकाश, पृथ्वी और दसों दिशाओं को गूंजा।
दिया। इक्कीस ततः काली समुत्पत्य गगन क्षमामतात् कराभ्या तन्निनादेन प्राक्स्वनास्ते तिरोहिता। बाईस फिर काली ने आकाश में उछलकर अपने हाथों से पृथ्वी पर आघात किया, उससे ऐसा भयंकर शब्द हुआ जिससे पहले के सभी शब्द शांत हो गए। बाईस अट्टाट्टहासम शिव शिवदूती चकारहा तेह शब्दैर सुरास्त्रसु शुभ कोपन पर ययो। तेईस तत्पश्चात शिवदूती ने दैत्यों के लिए अमंगल जनक अट्टहास किया। इन शब्दों को सुनकर समस्त असुर थर्रा उठे, किंतु शुंभ को बड़ा क्रोध हुआ। तेईस दुरात्मंस्तिष्ठ तिष्ठेति व्याजहाराम्बिका यदा तदा जयेत्यभिहितं देवैराकाश संस्थितः। चौबीस उस समय देवी ने जब शुंभ को लक्ष्य करके कहा, ओ दुरात्मन, खड़ा रह, खड़ा रह, तभी आकाश में खड़े हुए देवता बोल उठे, जय हो, जय हो। चौबीस शुभेनागत्या या शक्तिर्मुक्ता ज्वालाते भीषणा आयाति वह निकुटाभासा निरस्ता महोल्कया। पच्चीस शुंभ ने वहां आकर ज्वालाओं से युक्त अत्यंत भयानक शक्ति चलाई। अग्निमय पर्वत के समान आती हुई उस शक्ति को देवी ने बड़े भारी लूके से दूर हटा दिया। पच्चीस सिंहनादेन शुभस्य व्याप्त लोकत्रायांतरम निर्घात निःस्वनो घोरो जित्वानवनीप्ते। छब्बीस उस समय शुंभ के सिंहनाद से तीनों लोक गूंज उठे। राजन, उसकी प्रतिध्वनि से वज्रपात के समान भयानक शब्द हुआ, जिसने अन्य सब शब्दों को जीत लिया। छब्बीस शुभ मुक्तांक्षरान देवी शुभस्तत्प्रहितांक्षरा चिच्छेद स्वश्ररुग्रह शतशोत सहस्रशः। सत्ताईस शुंभ के चलाए हुए बाणों के देवी ने और देवी के चलाए हुए बाणों के शुंभ ने अपने भयंकर बाणों द्वारा सैकड़ों और हजारों टुकड़े कर दिए। सत्ताईस ततः सा चंडिका क्रुधा शूलेनाभिजघान्तम स तदाभिहतो भूमौ मूर्छितो निपपात। अट्ठाईस तब क्रोध में भरी हुई चंडिका ने शुंभ को शूल से मारा, उसके आघात से मूर्छित हो वह पृथ्वी पर गिर पड़ा। अट्ठाईस ततो निशुंभः संप्राप्य चेतनामायत्कार्मुकः आजघान शरीर देवी काली केसरिन तथा उनतीस इतने में ही निशुंभ को चेतना हुई और उसने धनुष हाथ में लेकर बाणों द्वारा देवी, काली तथा सिंह को घायल कर डाला। उनतीस पुनश्च कृत्वा बाहुनाम्युत धनुजेष्वत्र चक्रायुधेन दितिजश्छादयामास चंडिकाम। तीस फिर उस दैत्यराज ने दस हजार बाहें बनाकर चक्रों के प्रहार से चंडिका को आच्छादित कर दिया। तीस ततो भगवती क्रुधा दुर्गा दुर्गार्तिनाशिनी चिच्छेद तानी चक्राणि स्वशरः साइकांश्च तान। इकतीस तब दुर्गम पीड़ा का नाश करने वाली भगवती दुर्गा ने कुपित होकर अपने बाणों से उन चक्रों तथा बाणों को काट गिराया। इकतीस ततो निशुंभो वेगेन गदामादाय चंडिकाम अभ्यधावत वै हन्तु दैत्यसेना समावृतः। बत्तीस ये देख निशुंभ दैत्य सेना के साथ चंडिका का वध करने के लिए हाथ में गदा ले बड़े वेग से दौड़ा। बत्तीस तस्याप्ततेवाशु गदा चिच्छेद चंडिका गेन शितधारेन स च शूल समादे। तैंतीस उसके आते ही चंडी ने तीखी धार वाली तलवार से उसकी गदा को शीघ्र ही काट डाला। तब उसने शूल हाथ में ले लिया। तैंतीस शूलहस्तम समायात निशुम्भ मृदनम हृदय विव्याध शूलेन वेगाविदेन चंडिका। चौंतीस देवताओं को पीड़ा देने वाले निशुंभ को शूल हाथ में लिए आता देख चंडिका ने वेग से चलाए हुए अपने शूल से उसकी छाती छेद डाली। चौंतीस भिन्नस्य तस्य शूलेन हृदयानिःसृतोप्र महाबलो महावीर्यस्तिष्ठेति पुरुषो वदन। पैंतीस शूल से विदीर्ण हो जाने पर उसकी छाती से एक दूसरा महाबली एवं पराक्रमी पुरुष खड़ी रह खड़ी रह कहता हुआ निकला। पैंतीस तस्य निष्क्रांतो देवी प्रहस्य स्वन्वत्ततः शिरश्चिच्छेद गेन ततोसाउप्तद्भुवि। छत्तीस उस निकलते हुए पुरुष की बात सुनकर देवी ठठाकर हंस पड़ी और खड्ग से उन्होंने उसका मस्तक काट डाला। फिर तो वह पृथ्वी पर गिर पड़ा। छत्तीस ततः सिंहश्चदखादोग्रदनिष्ट्राक्षुशिरोधरा असुरास्तास्था काली शिवदूती तथा प्राय। सैंतीस तदनंतर सिंह अपनी दाढ़ों से असुरों की गर्दन कुचलकर खाने लगा। ये बड़ा भयंकर दृश्य था। उधर काली तथा शिवदूती ने भी अन्यान्य दैत्यों का भक्षण आरंभ किया। सैंतीस कौमारी शक्ति निर्भिन्ना कैचिन निशुम्भासुरा ब्रह्माणि मंत्रपूतेन तोयनारे निराकृता। अड़तीस कौमाई की शक्ति से विदीर्ण होकर कितने ही महादैत्य नष्ट हो गए। ब्रह्मानी के मंत्रपूत जल से निस्तेज होकर कितने ही भाग खड़े हुए। अड़तीस माहेश्वरी त्रिशूलेन भिन्नाः पेतुस्तथाप्र वाराही तुंदघतेन कैचिचूर्णीकृता भुवि। उनतालीस कितने ही दैत्य माहेश्वरी के त्रिशूल से छिन्न भिन्न हो धराशयी हो गए। वाराही के थूथुन के आघात से कितनों का पृथ्वी पर कचूमर निकल गया। उनतालीस खंडम खंडम च चक्रेन वैष्णव्या दानवाः कृता वज्रेन चंद्रीहस्ताग्रविमुक्तेन तथा चालीस वैष्णवी ने भी अपने चक्र से दानवों के टुकड़े टुकड़े कर डाले। ऐन्द्री के हाथ से छूटे हुए वज्र से भी कितने ही प्राणों से हाथ धो बैठे। चालीस कैचिद्विनिशुरसुराः कैचिन्नष्टा महाहवात भक्षिताश्चाप्रे काली शिवदूती मृगाधिपयाः। ओम इकतालीस कुछ असुर नष्ट हो गए, कुछ उस महायुद्ध से भाग गए तथा कितने ही काली, शिवदूती तथा सिंह के ग्रास बन गए। इकतालीस इति श्रीमार्कंडेय पुराणे सावर्णिके मन्वन्तरे देवी माहात्म्ये निशुम्भ वधो नाम नवमोऽध्यायः। नौ उवाच दो श्लोकाः उनतालीस एवं इकतालीस एवं आदितः पाँच सौ तैंतालीस। इस प्रकार श्री मार्कंडेय पुराण में सावर्णिक मन्वंतर की कथा के अंतर्गत देवी महात्म्य में निशुंभ वध नामक नवा अध्याय पूरा हुआ। नौ।